सिद्धू, मुझे तुमसे जरुरी बात करनी है, अंदर आओ बैंक से फोन आथा कि तुम्हारे अकाउंट में किसी ने पांच करोड डिपोजिट की है तो मुझे डाउट हुआ, तो ये देखो, तुम्हारे रूम से मुझे ये मिला ये तो वीजा अप्रिकेशन है वो मेरी पहचान चुराने नहीं आया है तो फिर? वो तो मेरी पहचान लेकर अमेरिका भाग जाना चाहता है वो इंसान तुम्हारी जिंदगी के साथ खेल रहा है और वहां इशिकल के साथ मिजब्येव कर रहा है मैं इसाब परदाश नहीं कर सकता मैं सब को सच बता दूँगा आप नहीं मामा हमारे किसी कदम से मन्जू की जान खत्रे में नहीं आनी चाहिए जब तक मेरा प्लान पूरा नहीं होता तब तक आप इस बारे में किसी को कुछ नहीं बताएंगे अच्छा सुनो अगले हपते मेरे बेटी की शादी है आप सब अपने पूरे परिवार के साथ आईएगा ये ज़रा रग भाई और जीजु को भी बता दीचेगा मुझे तो इतनी टेंशन हो रही है कि कुछ समझ भी नहीं आ रहा तुम भूलना मत सुनिये ना वेडिंग कार्ट सब को देने से पहले हमें मंदिर में पूझा करनी होगी मैं चाहे कितनी भी बारकाओं पर आप भूली जाते हैं इसलिए मैं बार-बार याद दिला रही हूँ आपने फंक्शन के लिए हॉल तो बुक कर लिया पर डेकोरेशन मालों से बात की है क्या वो लोग बार-बार मुझे फोन कर रहे हैं हाँ दीदी बोलो अरे ये तो लोकी किसम जी इसके मैंने आपसे कितनी बार कहा है कि लोकी खाना छोड़ दीजिए मैंने बस इतना कहा कि भाई बदल गए है कहरी कि सिदात पूरा बदल गया है जीजा जी आप क्यों आए मुझे फोन कर देते मैं ही आ जाता सिद्धू को बलाओ आव बेटो हलो क्या वो घर में है हाँ है फोन दो से हाँ ठीक है से दू तो मरे पापा अगर तू सिद्धार्थ है तो फिर हमारे घर में कौन है आज मुझे पता चला कि हमारे घर में जो रहता है वो एक राक्षस है तुमने हमारी जिन्दगियों के साथ ये शिका और मन्जू की भी जिन्दगी बहुत बड़ी मुश्किल में डाल दी है मुझे बस तीन दिन का वक्त दीजे मैं सब ठीक कर दूँगा आप बस किसी को इस बारे में कुछ मत बताईए मुझे पर यकिन कीजे मेरे परिवार की रक्षा करना मेरी जिम्मेदारी थी लेकिन अभी और इसी पल से ये आप की जिम्मेदारी है पापा उनका खयाल रखिये हमेरे में के वड़ों गुद़ जिम्मेदाए में का उनका ये अविज़ते लोगाई में का तून अइजब्या में का उनका वाववब्या ज करना हुआ है विपिन, सिध्धार्थ को कल दिश्चार्ज करेंगे उसके हाथ पे छे उंगलिया है हाँ, है तो वो सिध्धार्थ नहीं है मन्जु है मन्जुनात हेगडे मन्जु के मरने के बाद ही तुम ये देश छोड़के जा सकते हो जब तक सिध्धार्थ सिंदा है वो मुझे ये देश छोड़के जाने नहीं देगा अभी तक उसने कोई न कोई प्लान जरूर बना लिया होगा वैसे प्लान क्या है? उसे जो भी करना है करने तो तुम जानते हो कि मैं अपना प्लान पंदर अगस्त को एग्जेक्यूट करूंगा बिफोर देट इफु दोंट शेर दी डम डिटेल्स देन कंसिडर दील एस कैंसल्ट डोंट वरी डगलिस अपने लोगों को बता दो काम कौन कर रहा है बेपेन आपको कल किसी भी तरह आमारे तैक्यू है वक्त में बेपेन को सेंट्रल मॉल कराना ही होगा ये बताओ कि तुम बेपेन से मुकाबला कर पाओगे अब और कोई रास्ता नहीं है पाओगे